आजकल बहुत ज्यादा चर्चा हो रही है बैकवर्ड बैकवर्ड OBC. हम वो लोग हैं और कैलाशपति मिश्र जी उन लोगों में से हैं जिन्होंने OBC की लड़ाई को धरती पर अपने नेतृत्व में लड़ा है। और ये लोग आजकल OBC के चैंपियन बने हुए हैं। क्यों Congress पार्टी, क्यों यूपीए, जिसमें लालू भी थे, जिसमें बाकी लोग भी थे, क्यों उन्होंने OBC को संवैधानिक दर्जा नहीं दिया?
नमस्कार, Live Cities देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ निशा बर्नवाल। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda ने पटना के बापू सभागार से खूब हुंकार भरी है। उन्होंने लालू, तेजस्वी के साथ साथ नीतीश कुमार को अपने लपेटे में लिया है और कहा है कि आजकल बहुत ही ज्यादा जाति जाति हो रही है, बहुत ज्यादा OBC और अति पिछड़ा हो रहा है। दरअसल आपको मालूम है कि बीते दिनों बिहार में जातीय जनगणना का रिपोर्ट पेश किया गया है, जिसके बाद जाति को लेकर भारी बवाल देखने को मिल रहा है। ऐसे में इसी मुद्दे को लेकर JP Nadda ने भी उठाया है और साफ कहा है कि जिस तरह से बिहार में और देश भर में जाति को लेकर आवाज उठाई जा रही है, ऐसे में जो लोग OBC को लेकर चैंपियन बन रहे हैं उन्हें मैं ये बता देना चाहता हूं कि OBC को लेकर अगर किसी ने पहल करने का काम किया है तो वो भारतीय जनता पार्टी है। और भी क्या कुछ वो कह रहे हैं और किस तरह से उन्होंने बताया है कि कैलाशपति मिश्र के नेतृत्व में ही OBC को उनका हक दिलाने का काम किया गया है। तो चलिए आपको सुनाते हैं कि उन्होंने क्या कुछ कहा है।
आजकल बहुत ज्यादा चर्चा हो रही है बैकवर्ड बैकवर्ड OBC. हम वो लोग हैं और कैलाशपति मिश्र जी उन लोगों में से हैं जिन्होंने OBC की लड़ाई को धरती पर अपने नेतृत्व में लड़ा है। और कहने के लिए नहीं कह रहा हूं, याद कीजिए Congress पार्टी को क्या नैतिक अधिकार है। Congress पार्टी ने काका का-, कालेलकर का रिपोर्ट बताइए, उसको रिजेक्ट किया था कि नहीं किया था? उसके बाद मोरारजी देसाई ने मंडल कमीशन लगाया, मंडल कमीशन की रिपोर्ट आई, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी दोनों रिपोर्ट पर बैठे रहे कि नहीं बैठे रहे? कुछ नहीं किया। विश्वनाथ प्रताप सिंह ने आकर के उसके बाद रिजर्वेशन दिया। और आपको जानकर के आश्चर्य होगा कि उन्नीस सौ बानवे के बाद 1992 में जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि OBC को केंद्रीय सर्विस में नौकरी मिलने रिजर्वेशन होना चाहिए, तब जाकर के रिजर्वेशन 1995-96 में हुआ। और ये लोग आजकल OBC के चैंपियन बने हुए हैं। आप बताइए, OBC कमीशन को संवैधानिक दर्जा देने का काम नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने किया कि नहीं किया? क्यों Congress पार्टी, क्यों यूपीए, जिसमें लालू भी थे, जिसमें बाकी लोग भी थे, क्यों उन्होंने OBC को संवैधानिक दर्जा नहीं दिया? आज OBC की बात करते हैं। मैं ये सारी बातें आपके सामने इसलिए रख रहा हूं कि मोदी जी के नेतृत्व में जिस तरीके से OBC की चिंता की गई है, OBC को आगे बढ़ाने का काम किया है, वो हम सब लोगों को ध्यान में रखना चाहिए। मैं बिहार की बात भी करना चाहूंगा। मेरा बिहार से लंबा संबंध रहा है। मैंने बिहार को मुसीबत में देखा है। मैंने बिहार में नेतृत्व को किस तरीके से समझौता करते हुए, लोगों के हितों के खिलाफ काम करते हुए, वो भी मैंने देखा है। मैंने वो भी समय देखा है जब Congress पार्टी को एक तरफा समर्थन मिलता था और Congress पार्टी लोगों के हित के सिवाय हित के से अलग हट करके अपने भ्रष्टाचार में लगी हुई थी। मैंने वो भी दिन देखे हैं जब सामाजिक न्याय का नारा लगा करके आने वाले लोग अपने परिवारों के और अपने घरों में, अपने तिजोरियों में धन भरने के सिवाय कोई काम नहीं किया, वो समय भी देखा है। लेकिन मैं ये गौरव के साथ कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व ने बिहार को हमेशा मुख्य धारा में लाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है, ये बात मैं गौरव के साथ कह सकता हूं।
तो सुना आपने जेपी नड्डा को, इन्होंने साफ-साफ कहा और बताया कि किस तरह से बिहार में जाति को लेकर राजनीति की जा रही है, सियासत गर्म है और खास तौर पर अति पिछड़ों को लेकर बवाल खड़ा किया जा रहा है। लेकिन ऐसे में भारतीय जनता पार्टी ही वो पार्टी है जिन्होंने उनके लिए आवाज़ उठाई है, जो बरसों से उनके लिए काम कर रही है और उन्हें आरक्षण देने का काम किया गया है। देखा जाए तो जेपी नड्डा दूसरी बार लग-, बीते नौ महीने में लगातार बिहार दौरे पर आए हैं और ऐसे में उनका ये बिहार दौरा काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जा रहा है। उन्होंने खूब हुंकार भी भरी है, खूब नीतीश और लालू प्रसाद यादव के खिलाफ बोलने का काम भी किया है। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे Live Cities के साथ। अगर आप इस वीडियो को हमारे Facebook पर देख रहे हो तो हमारे पेज को लाइक कर लें, यूट्यूब पर देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।